हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है PGT History का प्रैक्टिस सेट 161 है। तो अगर आप TGT, PGT, LT grade, GIC और असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं history सब्जेक्ट से, तो ये वीडियो आपके लिए है। इस वीडियो के अंत तक बने रहिए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए दोस्तों, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। स्टार्ट करते हैं आज का पहला नंबर क्वेश्चन जो 116 नंबर से शुरू हो रहा है। और एक क्वेश्चन आप देखेंगे तो नवोदय विद्यालय जो PGT परीक्षा 2019 में हुआ था उसमें पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन आपका है कि निम्नलिखित में से किन शाही अफसरों के जिम्मे यात्रियों के जान माल की सुरक्षा का कार्यभार था। निम्नलिखित किन शाही अफसरों के जिम्मे जो यात्री होते थे उनके जान माल की सुरक्षा की जिम्मेदारी किसके पास रहती थी, उन्हें क्या कहा जाता था, ये बताना है। कामिक, सार्थवाह, राजभाट, डी ए चांट। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सी सही हो जाएगा, राजभाट बोला जाता था। तो जो शाही अफसर थे जिनके जिम्मे क्या है जान, जो यात्री होते थे यात्रियों के जान माल की सुरक्षा का जो कार्यभार संभालते थे उन्हें राजभाट कहा जाता था। क्या बोला जाता था? राजभाट बोला जाता था। ऑप्शन सी आपका सही है। व्याख्या देखते हैं। राजभाट शाही अधिकारियों का प्रमुख कार्य मार्ग में यात्रियों की संपूर्ण सुरक्षा प्रदान कर उन्हें गंतव्य तक पहुंचाने में सहायता करना था। इसके द्वारा यात्रियों को सुरक्षा प्रदान कर शासक के प्रति विश्वास बढ़ाना था। आगे चलते हैं। 117 नंबर क्वेश्चन है आपका PGT, जो PGT परीक्षा 2006, 2009 और 2010 में यूपी में हुए हैं उसमें क्वेश्चन पूछा है और ये क्वेश्चन बार बार पूछता है। किस युग को भारतीय इतिहास में क्लासिकल युग कहा जाता है? किस युग को भारतीय इतिहास में क्लासिकल युग के नाम से जाना जाता है? ऑप्शन ए है मौर्य युग, ऑप्शन बी है कुषाण युग, ऑप्शन सी है आपका गुप्त युग और ऑप्शन डी है सातवाहन युग। तो किस युग को क्या है क्लासिकल युग की संज्ञा दी गई है ये बताना है। तो ऑप्शन आपका जाएगा सी के साथ गुप्त युग को। गुप्त युग को है या गुप्त काल को क्या है क्लासिकल युग कहा गया है। तो किस युग को भारतीय इतिहास में क्लासिकल युग कहा गया है? तो वो आपका गुप्त काल है। गुप्त काल को क्लासिकल युग का संज्ञा दिया गया है। ऑप्शन सी आपका सही है। व्याख्या देखते हैं और अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों पर प्रकाश डालते हैं। गुप्त सम्राटों के शासनकाल में सभ्यता और संस्कृति के प्रत्येक क्षेत्र में अभूतपूर्व प्रगति हुई तथा हिंदू संस्कृति अपने उत्कर्ष की प्रकाष्ठा पे पहुंच गई।
गुप्त काल की चहुमुखी प्रगति को देखते हुए या ध्यान में रखकर ही इतिहासकारों ने इसे, इस काल को क्या है, स्वर्ण स्वर्ण युग कहा है। इसी को क्लासिकल युग अथवा भारत का पेरिक्लीज युग आदि नामों से भी जाना जाता है। तो जो आपका गुप्त युग है या गुप्त काल है उसको हम स्वर्ण युग के नाम से भी जानते हैं, उसी के बाद उसको क्लासिकल युग के नाम से भी जानते हैं या उसी को भारत का पेरिक्लीज युग भी कहते हैं। तो ये तीन नामों से जाना जाता है। अन्य तथ्यों को देखते हैं तो समुद्रगुप्त का आदर्श संपूर्ण पृथ्वी, जो पृथ्वी था को बांधवा बांधना था, जबकि चंद्रगुप्त द्वितीय का आदर्श कृत्य पृथ्वीयन मतलब समस्त पृथ्वी को जीतना था। तो समुद्रगुप्त का जो आदर्श था वो संपूर्ण पृथ्वी को बांधना था, जबकि चंद्रगुप्त द्वितीय का क्या आदर्श था, कृत्य सन कृत्य सन पृथ्वी जय, अर्थात समस्त पृथ्वी को जीतना था। इस युग की कला में अघोत्पांत आध्यात्मिक, जो अघो अघोपांत आध्यात्मिक शालीनता और भारतीय जो भारी भारतीयता दिखाई देती है। कालिदास को भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। कालिदास को क्या है, भारत का शेक्सपियर कहा जाता है। और इनकी जो प्रसिद्ध नाटक है अभिज्ञान शाकुंतलम है, जो जिसके वजह से ये बहुत प्रसिद्ध हुए। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन है आपका 118 नंबर है, PGT 2000 में पूछा गया क्वेश्चन है कि गुप्त काल को क्लासिकल युग क्यों कहते हैं। अच्छा क्वेश्चन है, गुप्त काल को क्लासिकल युग क्यों कहते हैं? वाणिज्य एवं व्यवसाय में प्रगति के कारण कहते हैं, कला एवं साहित्य में प्रगति के कारण कहते हैं, तकनीकी प्रगति के कारण कहते हैं, सार्वभौम सत्ता के कारण कहते हैं। तो क्यों कहते हैं? तो ऑप्शन आपका बी सही हो जाएगा, कला एवं साहित्य में प्रगति के कारण ही गुप्त काल को क्लासिकल युग कहा गया है। आगे चलते हैं दोस्तों, व्याख्या हमने ऊपर देखा था। 119 नंबर क्वेश्चन है, गुप्त काल में अजंता की कौन सी गुफा निर्मित हुई थी? गुप्त काल में अजंता की कौन सी गुफा निर्मित हुई है ये आपको बताना है। तो इसमें है आपका 10, जैसे गुफा नंबर संख्या है तो उसमें 10, 11, 12, 13 ऐसे आपको संख्या दिया रहता है। तो उसमें जो है आपका डी सही हो जाएगा। 16 और जो 17 संख्या है वो क्या है, अजंता गुफा की जो 16 और 17 गुफा नंबर है उस वो जो निर्मित हुई है वो गुप्त काल में निर्मित हुई है। तो इसको याद रखिएगा, 16 और 17 जो है वो गुप्त काल में अजंता की जो है गुफा निर्मित हुई थी, 16 और 17। व्याख्या देखते हैं।
अजंता की सोलह एवं सत्रह गुफा जो है का संबंध किसका, किससे है? तो गुप्त काल से है। तो अजंता की सोलह एवं सत्रह गुफा का संबंध गुप्त काल से है। नौवीं और दसवीं जो गुफा के चित्र हैं वो प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। नौवीं और दसवीं जो हैं वो क्या हैं? प्रथम शताब्दी के हैं। नौवीं आपके जो नौवीं है और दसवीं जो है वो क्या है? प्रथम शताब्दी के हैं। तो इसको याद रखिएगा। पहली और दूसरी जो गुफा है, पहली और दूसरी गुफा के चित्र सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। दसवीं गुफा के जो स्तंभों पर अंकित चित्र हैं एवं सोलहवीं सत्रहवीं गुफाओं के भित्ति चित्र जो हैं वो गुप्त कालीन के हैं। अजंता के गुफा चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित है। जो अजंता के गुफा हैं उसमें जो चित्र है वो किससे संबंधित है? तो बौद्ध धर्म से संबंधित है, इसको नोट कर लीजिएगा। अजंता की सोलहवीं गुफा के चित्रों में मरण आसन राजकुमारी, मरणासन राजकुमारी नामक चित्र सर्वाधिक सुंदर एवं आकर्षित है। सत्रहवीं गुफा के चित्र विविध प्रकार के हैं। इसे चित्रशाला कहा गया है। जो सत्रहवीं गुफा है उसके जो चित्र हैं वो विविध प्रकार के हैं, इसीलिए इसका नाम चित्रशाला भी कहा गया है। जातक कथाओं में सबसे अधिक सत्रहवीं गुफा में चित्रित की गई है। जातक कथा जो है, कथाएं सबसे अधिक जो है सत्रहवीं गुफा में चित्रित की गई हैं। आगे चलते हैं, 120 नंबर क्वेश्चन है और टीजीटी में पूछा गया क्वेश्चन है। अजंता के प्राचीनतम चित्र का काल है। अजंता के जो प्राचीनतम चित्र का काल है, पहली शताब्दी ईसा पूर्व, दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व, तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व या चौथी शताब्दी ईसा पूर्व। अभी हमने ऊपर देखा था, तो आंसर जाएगा आपका, इसका जो हो जाएगा आंसर आपका 120 का दोस्तों ए के साथ जाएगा, पहली शताब्दी हो जाएगा, दूसरी नहीं पहली शताब्दी। अजंता के प्राचीन चित्र का जो काल है वो पहली शताब्दी ईसा पूर्व है, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। व्याख्या देखते हैं। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है। प्रारंभ में अजंता में उनतीस गुफाओं जो हैं गुफाएं चित्र बने थे। जो प्रारंभ में कुल कितने गुफाओं की संख्या थी, तो उनतीस गुफाओं में क्या है चित्र बने थे, इसीलिए संख्या दिया गया एक दो तीन चार पाँच, तो कुल उनतीस गुफाओं में चित्र बने थे। परंतु वर्तमान में केवल छह गुफाओं जिसमें एक दो नौ दस तथा सोलह सत्रह के चित्र ही शेष हैं। नौवीं दसवीं गुफाओं के चित्र प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। नौवीं और दसवीं जो है गुफा के उसके जो चित्र हैं वो प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। पहली और दूसरी जो गुफा चित्र हैं वो सातवीं शताब्दी ईसा पूर्व के हैं।
सोलहवीं सत्रहवीं गुफाओं में जो है गुफा भित्ति चित्र गुप्तकालीन है। सोलहवीं और सत्रहवीं गुफाओं के जो भित्ति चित्र हैं, दीवारों पे जो चित्र है वो गुप्तकालीन है। अजंता के गुफा चित्र बौद्ध धर्म से संबंधित है, हमने ऊपर देखा था। अजंता की सोलह सोलहवीं गुफा के चित्रों में मरणासन राजकुमारी नामक चित्र सर्वाधिक सुंदर एवं आकर्षित है। जातक कथाएं सबसे अधिक सत्रहवीं गुफा में चित्रित की गई हैं, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं, 121 नंबर क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन अभी हमने ऊपर देखा था। निम्नलिखित में अजंता के किस गुफा में मरण आसन मरणासन राजकुमारी का जो है दृश्य अंकित है? राजकुमारी जो मरणासन राजकुमारी है उनका चित्र किसमें अंकित है, ये आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सोलह में। किसका हो जाएगा? सोलह में आपका आंसर हो जाएगा डी। अभी हमने ऊपर देखा था गुफा संख्या सोलहवां। आगे चलते हैं, 122 नंबर क्वेश्चन है, किस काल के मंदिर की वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा यमुना की आकृति आती है? किस काल के मंदिर की वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा और यमुना की आकृतियां आती हैं? परमार, पल्लव, गुप्त, चंदेल। तो आंसर क्या हो जाएगा? गुप्त हो जाएगा दोस्तों। गुप्त, जो गुप्त काल के मंदिर हैं उसकी वास्तुकला में सर्वप्रथम गंगा और यमुना की आकृति आती है। गुप्त काल आपका आंसर हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो गुप्तकालीन वास्तुकला के सर्वोत्तम उदाहरण मंदिर है। वस्तुतः मंदिर के अवशेष हमें इसी काल से मिलने लगते हैं। गर्भगृह प्रवेश द्वार पर बने चौखट पर मकर वाहिनी गंगा और कुंभ वाहिनी यमुना की आकृतियां उत्कीर्ण मिलती हैं, जो जो क्या है गुप्तकालीन की अपनी क्या है विशेषता है। अन्य तथ्यों को देखते हैं तो द्वार के अलंकरण के संबंध में बारह मिहिर का मत है कि द्वार शाखा के चौथाई भाग में प्रतिहारी अर्थात द्वारपाल तथा शेष में मंगल विहग, श्री वृक्ष, स्वास्तिक, घट, मिथुन, पत्रवल्ली आदि का अंकन होना चाहिए। कालिदास ने कालिदास ने भी शंख एवं पद्म के अंकन का क्या है उल्लेख किया है। गुप्त काल के अधिकांश मंदिर पाषाण निर्मित थे। ये बहुत अच्छा विशेषता है कि गुप्त काल के जो मंदिर हैं वो अधिकांश क्या है पाषाण से निर्मित थे। केवल भीतर गांव एवं सिरपुर के मंदिर ईंटों से बने हैं। ये विशेषता यहाँ से अपवाद जो हैं उनको आप याद करेंगे। यहाँ से क्वेश्चन बनेगा कि भीतर गांव एवं सिरपुर के जो मंदिर है वही केवल ईंटे के बने हैं, बाकी के जो गुप्त काल के मंदिर है सब पत्थरों से बना है, इसको याद रखिएगा।
आगे देखते हैं 123 नंबर क्वेश्चन है और PGT में पूछा गया है, धमेख स्तूप स्थित है। धमेख स्तूप जो है स्थित है सांची में, भर भरहुत में, सारनाथ में या झांसी में। तो आंसर क्या हो जाएगा 123 का सी सही हो जाएगा, सारनाथ में। धमेख स्तूप जो स्थित है वो सारनाथ में स्थित है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। स्तूप का शाब्दिक अर्थ होता है ढेर या धुआं। इसका प्रारंभिक रूप अर्ध गोलाकार मिलता है। धमेख स्तूप सारनाथ में स्थित है। इसका अंतिम निर्माण गुप्त सम्राटों के काल में ही माना जाता है। राजगिरी अन्य तथ्यों को देखते हैं तो राजगिरी स्थित जरासंघ की बैठक का निर्माण गुप्त सम्राटों के काल में माना जाता है। राजगिरी में जो जरासंघ की बैठक है उसका निर्माण क्या है, राजगिरी में जरासंघ की बैठक का निर्माण राजगिरी में किया गया है और इसका निर्माण किसने करवाया है, किस काल में हुआ है, तो गुप्त सम्राटों द्वारा या हुआ है या गुप्त काल भी कह सकते हैं कि गुप्त काल में जो है जरासंघ की बैठक का निर्माण हुआ है। उदयगिरी पहाड़ियों से चंद्रगुप्त द्वितीय के विदेश सचिव वीरसेन से के जो प्राप्त लेख से पता चलता है कि उसने यहाँ एक शैव गुहा का निर्माण करवाया था। उदागिरी, उदय उदयगिरी की जो पहाड़ी है वहाँ पे चंद्रगुप्त द्वितीय के जो विदेश सचिव रहे हैं वीरसेन, वहाँ से एक लेख प्राप्त हुआ है और उस लेख से ये पता चलता है कि उदयगिरी पहाड़ी पर एक शैव गुहा का निर्माण करवाया गया था। किसके द्वारा, तो चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा। आगे चलते हैं। अभिज्ञान शाकुंतलम, इसके बारे में हमने बताया है कि अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कौन है, इसका आंसर हो जाएगा कालिदास। ये आंसर सभी जानते होंगे, कालिदास आपका आंसर हो जाएगा। व्याख्या देख लीजिए थोड़ा सा। अभिज्ञान शाकुंतलम के लेखक कालिदास हैं। यह गुप्तकालीन सर्वोत्कृष्ट रचना है। इसमें दुष्यंत और शकुंतला के मिलन का वर्णन है। इसमें क्या है, दुष्यंत और शकुंतला के वर्णन, मिलन का वर्णन किया है, प्रेम प्रसंग है इसमें, ये याद रखेगा। विशाख दत्त ने मुद्रा राक्षस की रचना की है। बहुत इंपॉर्टेंट है कि मुद्रा राक्षस जो है किसकी रचना है, तो विशाख दत्त की है। इसमें चाणक्य की योजनाओं का वर्णन है। मुद्रा राक्षस जो है उसमें उसकी रचना विशाख दत्त ने की है और मुद्रा राक्षस में जो है क्या है, तो चाणक्य की योजनाओं का वर्णन मिलता है। वारभट्ट हर्ष जो है हर्ष का दरबारी कवि था। वारभट्ट जो है हर्ष का दरबारी कवि था। इसने दो रचनाएं की जिसमें हर्षचरित और कादम्बरी है। इसकी दो रचनाएं हैं, हर्षचरित और कादम्बरी इसकी है। हर्षचरित ऐतिहासिक पुस्तक है और कादम्बरी को हम ऐतिहासिक मान सकते हैं, उतना ऐतिहासिक नहीं है तो अपवाद है।
भास ने स्वप्न वास व दत्ता, जो भास ने क्या है, इसकी तीन रचनाएं हैं, तो स्वप्न प्रस स्वप्न प्रसवास व दत्ता, चारुदत्ता, अरुभंग की रचना की है। तीन इसकी रचनाएं हैं, इनको नोट कर लीजिएगा। भास ने स्वप्न वास व दत्ता और चारुदत्ता अरुभंग की रचना की है। किसने की है? तो महाकवि भास ने किया है, इसको याद रखिएगा। मालविकाग्निमित्रम के रचयिता है। मालविकाग्निमित्रम के रचयिता कौन है ये बताइएगा। क्षुद्रक, कालिदास, भारवी, विशाखदत्त। तो आंसर आपका कालिदास हो जाएगा। महा सॉरी मालविकाग्निमित्रम के रचयिता महाकालिदास हैं। तो आंसर आपका बी सही हो जाएगा। व्याख्या देख लेते हैं। मालविकाग्निमित्रम कालिदास का प्रथम नाटक है, याद रखिएगा। जो मालविकाग्निमित्रम है वो कालिदास का प्रथम नाटक है, जिसमें मालविका और अग्निमित्र की प्रणय कथा वर्णित है। और अभिज्ञान शाकुंतलम जो है आखिरी उनकी रचना है, प्रसिद्ध और आखिरी रचना है अभिज्ञान शाकुंतलम। तो फ्रेंड्स ये थे दस क्वेश्चन और उसके व्याख्या। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल पर दोस्त नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद साथियों, नमस्कार।